Double XL Movie देखने गया था मैं, और आप यकीन नहीं करोगे कि सारी की सारी ऑडियंस या तो एक्सेल थी या double XL, including me, but मेरे अलावा सारी की सारी लेडीज ही थी, फीमेल्स। इसलिए थिएटर का वीडियो नहीं बना पाया, नहीं तो जरूर दिखा देता, चप्पल से मारते मेरे को। एनीवेज, कैसी है ये मूवी, आइए फटाफट बात करते हैं। देखो, मूवी का टॉपिक है मोटापा और उससे होने वाली परेशानियां। नहीं, सीरियसली, स्टोरी है दो ओवरवेट लड़कियों की जिनके अपने अलग अलग सपने हैं जो वो पूरा भी करना चाहते हैं, और जब उनके सपने पूरे होते हुए नहीं दिखते तो एक दिन अचानक दोनों एक दूसरे से टकराते हैं, मिलते हैं। दोनों की प्रॉब्लम्स दोनों को एक जैसी लगती है और मिलने के बाद दोनों डिसाइड करते हैं कि मोटापे पर मात करके अपन अपने ड्रीम्स को एक साथ पूरा करेंगे। अब वो कैसे अपने ड्रीम्स को पूरा करते हैं वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। बट साला दिक्कत यह है कि टॉपिक अच्छा होने के बावजूद उसे अच्छे से एग्जीक्यूट नहीं किया गया। लाइक like, ऐसा क्यों दिखाया गया कि प्रॉब्लम सिर्फ मोटे लोगों के लाइफ में ही होती है? स्पेशली इस फिल्म में सारी लड़कियां ही मोटी दिखाई गई है, not a single man, जिससे इस फिल्म पर स्टीरियोटाइप होने का तो ठप्पा लग ही गया, बट फेमिनिज्म का भी लग गया कि साला जो भी प्रॉब्लम्स है वो बस लड़कियों के ही होते हैं, चाहे वो मोटी हो या ना हो। और अपने सपनों को पूरा करने के लिए दोनों को लंदन जाना पड़ता है। इंडिया में तो कुछ नहीं होगा, इसलिए लंदन जाना पड़ता है। वो जाते भी बड़े आराम से है। दोनों को वहां दो बंदे भी मिल जाते हैं जो अपेरेंटली दोनों लड़कियों के प्यार में भी पड़ जाते हैं। आई मीन, इतना इजीली कैसे? Stick to the real life bro. मोटापे के वजह से सबसे पहले तो ढेरों बीमारियों से परेशान हो जाओगे आप। समाज के विचारों को तो दूर ही रखो। ठीक है, मेकर्स के इंटेंशंस आर गुड कि हाँ होती है मोटे लोगों के लाइफ में प्रॉब्लम्स और उसको लेकर कुछ अच्छे मैसेजेस भी दिए गए हैं, बट उसको बड़ा ही फिल्मी तरीके से दिखाया गया है, जहां कुछ बातें रियल तो बहुत सारी बातें ओवर एक्टेड लगती है। और इवन जो इसका मेन टॉपिक था मोटापा Double XL, उससे तो इस मूवी का प्लॉट बहुत बार भटकते नजर आता है। I mean, Sonakshi के लाइफ में मोटापे की वजह से क्या प्रॉब्लम थी भाई, प्यार वाला चक्कर छोड़ के? इवन मुझे पर्सनली ऐसा फील हुआ कि यहाँ इस फिल्म में मोटापे को सिर्फ शादी या पार्टनर के लाइफ के साथ जोड़ा गया है, ना कि लोगों के थिंकिंग के साथ, ना कि मोटापे से होने वाली हेल्थ प्रॉब्लम के साथ। फिल्म में एक्टिंग ठीक ठाक थी, बट दो एक्टर्स ने जमकर ओवर एक्टिंग की है। एक तो अपनी Sonakshi Sinha ही है, दूसरे एक्टर का नाम नहीं जानता, बट फिल्म में उनका नाम जोरावर रहता है, जो कौन है पता नहीं, उसके इतने कॉन्टैक्ट कैसे है पता नहीं, उसके लिए सब कुछ इतना इजी क्यों है पता नहीं, वो Sonakshi Sinha के कैरेक्टर के प्यार में क्यों पड़ जाता है पता नहीं, मैं मूवी क्यों देख रहा था। इसमें कुछ एक डायलॉग्स और सिचुएशंस ऐसे हैं जिससे ये मूवी फैमिली के साथ देखने में थोड़ा ऑकवर्ड फील करोगे। और इवन मेरा ऐसा कोई सजेशन नहीं है कि आपको ये फिल्म देखनी ही चाहिए। टाइम पास करना है जाओ देखो, और टाइम का सही इस्तेमाल करना है तो सब्सक्राइब करो। मैं दूंगा इस मूवी को टू आउट ऑफ फाइव स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।